माहौल मंदिर अपने देखिए, माहौल मंदिर अपने देखिए, देखिए खेलन के सब ठौर। क्या देखो, अपने माहौल को देखो। साहब कहते थे जिस दिन लड़की का रिश्ता तय होता है ना लड़के के साथ, उसी दिन से ख्वाब सजाने लगती है। मेरा कमरा कैसा होगा, मेरा घर कैसा होगा, मेरा रूम कैसा होगा, क्या उसमें बैल्कनी होगी कि नहीं होगी, मैं अपने रूम, अब उसे अपना, अब मायके में बचपन से रही है, वो उसे अपना घर नहीं लगता। बैठे कहां पर हैं? मूल मिलावे में। वहीं बैठे इस समय हमारे दिल में क्या है? माया। कोई किसी का दिल क्यों टटोलता है? सब अपना टटोले। क्या चल रहा है दिल में? चौबीस घंटे क्या चलता है? स्वप्न चलता है कि सत्य चलता है? माया। पूरे दिन में पांच मिनट, दस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा मुश्किल से, कोई कोई सुंदर साथ होगा जो दो चार घंटे जिसके हृदय में जहां बैठे हैं वो चलता हो, जिसके सन्मुख बैठे हैं वो चलता हो, जिनसे संबंध है वो चलता हो। चलता ही नहीं, बैठे वहीं है, कहीं गए नहीं है। अब जो चलता है वही दिखता है, क्योंकि ये प्रकरण ऐसा है। और आज जैसे कि हमारी जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर भी सुंदर साथ प्रश्न डालते रहते हैं, तो जो ज्यादा संख्या में प्रश्न रिपीटेटिवली पूछा जाता है तो वो हम लोग प्रयास करते हैं लेने का। तो ये प्रश्न सबसे ज्यादा रिपीटेटिवली आ रहा है, जिसमें आज का जो प्रश्न है मुझे बड़ा ही सुंदर लगा कि वे मेरे पति हैं, ये बात वाणी से अब स्थित हो चुकी है और वे हमसे मिलना भी चाहते हैं, ऐसा भी वाणी से आप बताते हैं, तो वे मिलते क्यों नहीं और दिखते क्यों नहीं?
कितना सुंदर प्रश्न है, जैसे कि डिले राज्य की तरफ से हो रहा है। वे क्यों नहीं मिलते, वे दिखते क्यों नहीं? मतलब हम सही हैं, गलती पर श्री राज। ऐसा है क्या? कहां गलती हो रही है फिर? प्रश्न तो सही है, पत्नी है हम और सामने बैठे हैं, तो फिर वे दिखते क्यों नहीं, मिलते क्यों नहीं? जब वो भी चाह रहे हैं तो उन्हें कौन रोक रहा है? कितनी बड़ी बात है। अक्षरातीत को रोकने की शक्ति किसमें है? वो अगर हमसे मिलना चाहते तो उन्हें कौन सी शक्ति रोक सकती है मिलने से? हम्म मैं आपको इसका उत्तर देता हूं। कभी जीवन में आपने देखा है कि कोई व्यक्ति आपको या तो पसंद नहीं है या आपकी नजर में उसकी कोई कीमत नहीं है, आपके लिए वो वैल्यू ही नहीं करता, ठीक है? अब आपके घर में फंक्शन होता है, सारे गेस्ट्स आते हैं, उसमें वो व्यक्ति भी आता है। आप मान लीजिए अपनी सभा में ड्राइंग रूम में बैठे हैं और सभी लोग बैठे हैं, हंस खेल रहे हैं, बोल रहे हैं, उसमें वो व्यक्ति बैठा है। तो आप सबसे बोल रहे हैं, सबको देख रहे हैं, सबको नोटिस भी कर रहे हैं, आपका ध्यान ही नहीं है उसकी तरफ। किसी ने पूछा भाई वो आया था क्या, ध्यान नहीं दिया हमने तो। अरे उसने वो रेड कोट पहना हुआ था, हमें तो ध्यान ही नहीं दिया। होता है ऐसा? उस व्यक्ति ने क्या पहना था, उसने खाना खाया नहीं खाया, कब गया कब आया, कुछ नहीं पता, क्योंकि लिए आपके लिए उसका महत्व ही नहीं है कुछ। आ गया, आया है, बैठा भाई, इतने जने बैठे हैं उसमें, आपका सारा ध्यान था जिससे आपका प्रेम है, उसने खाया कि नहीं खाया, वो क्या पहन कर आया, उसने क्या किया, वो किस किस से मिला, वो पता होगा, वो पता होगा ना जिससे प्रेम होता है। अब इसी तरह से ये हमारे हृदय में भी महफिल लगी हुई है, लेकिन हमारे दिल में वैल्यू कितनी है राज जी की? अभी कोई दो शब्द प्यार के बोल के चले जाए आपको, सारा दिन उसी को सोचेंगे, कितना भला आदमी है, कितना अच्छा व्यक्ति है। और कोई आपको गलत बोल, गलत अब शब्द बोलकर चले जाए, उसे एक हफ्ते सोचेंगे, अरे ऐसे कैसे बोल गया।
हम हरेक को सोचते हैं, हरेक को पूरा दिन अपना अपना हम देखें ना सुंदर साथ जी, क्योंकि प्रॉब्लम तो जेन्युइन है कि सामने बैठे हैं और देख नहीं पा रहे, सामने ही बैठे हैं और मिल नहीं पा रहे, क्योंकि हम हरेक को सोच रहे हैं, हरेक को विचार रहे हैं, बस एक धनी को नहीं। हमारे दिल में सब हैं, सब, मम्मी पापा, भाई बहन, बीवी बच्चे, घर परिवार, रिश्तेदार, अड़ोसी पड़ोसी, कोलीग्स, ऑफिस के, व्यापार के, जाने क्या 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 नहीं है। इतनी भीड़ है अभी तो, मतलब मैंने तो बताई कि दस बीस पचास की सभा होगी, हमारे अंदर तो दो सौ चार सौ की सभा है। कितनों को विचारते हैं, उसमें राज्य को कितनी देर विचारते हैं। तो जो दिल में चल रहा है ना सुंदर साथ जी, वही सामने दिखता है। इसलिए हृदय में माया चल रही है, हाहाकार चल रहा है, तो सामने भी वही दिख रहा है। और कहीं आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण महफिल में धनी होते तो क्या जादू होता है पता है? जब प्रेम होता है तो सारी सीनरी ब्लर हो जाती है, सारे लोग ब्लर हो जाते हैं, एक वही चमक के आता है। पल पल नजर उस पर होती है। और परमहंसों ने तो क्या किया, डंडे लगा लगा के सारी महफिल ही खाली कर दी। चलो तुम भी निकलो घर से मेरे, तुम भी निकलो घर से। उनके हृदय में कोई भी नहीं था श्री राज के अलावा। अभी हम परसों तरसों ही बैठक में बड़े महाराज श्री की बीतक कर रहे थे और महाराज जी की जीवनी का आनंद अपार है। राज जी ने कभी मेहर करी और मुझे बल दिया, तो जैसे हम लोगों ने मूल बीतक करी है तो महाराज जी की बीतक भी करेंगे। एक एक प्रसंग सिखापन वाला है, एक एक शब्द, एक एक लाइन उनकी जो है हमारे जीवन का मार्गदर्शन करने के लिए काफी है पूरा। तो महाराज जी हृदय में राज जी महाराज को विराजमान करके अपने घर लौट जाते हैं। अब <clears throat> जब लौटते हैं तो उनकी बेटी जो है <clears throat> ब्याहने लायक है, तो उनके भाई आते हैं, क्योंकि सारा शादी का खर्चा बोझा जो है वरना भाइयों पे पड़ना था, रिश्तेदारों पे पड़ना था, धर्म पत्नी पे तो कुछ था ही नहीं और महाराज जी खुद थे नहीं। तो सारे वो आए उनके भाई उनके पास कि भाई कैसे करना है ये काम।
बेटी ब्याहने को है, खानदान की इज्जत खतरे में, पूरे गांव की इज्जत खतरे में है कि लड़की अभी तक ब्याही नहीं, तो कैसे करना है, कुछ लाए हो? कहते हम पे नहीं है, हम रुपया नहीं छूते। महाराज जी कहते हम पे कुछ नहीं, हम नहीं छूते इसे। कहते तो रुपए का काम तो रुपए से ही होगा, कैसे करना है, अब तो टाला ही नहीं जा सकता, थोड़े दिन में शादी है, सबको सब कहते हैं पहले नकदी दो तो काम करें। तो महाराज जी स्पष्ट कहते हैं, कहते हैं हमारा काम नहीं है, जिसके हम है ये उसका काम है, हम जिसके हैं ये उसका काम है, वो अपने आप करेगा, तू चिंता ना कर। हमें तो कितनी चिंता सताती है, कितना डर सताता है, कितनी परेशानी, घर में छोटी छोटी बातों पे कितने कितने परेशान होते हैं। कुछ कई बार तो वजह होती है, कई बार तो बेवजह परेशान हो रहे हैं। कहते उनके भाई हैरान हो जाते, कहते चेहरे पे शिकन ही नहीं है, जैसे घर में शादी तुम्हारे नहीं है, बेपरवाह बैठे मत, मस्त, बड़े पांव ही नहीं छोड़ते महाराज जी के, <laughs> रोने लगते पांव पकड़ पकड़ के, कह रहे कुछ तो कृपा करो, कुछ तो समाधान करो, कैसे होगा क्या होगा। कहते सबको सतगुरु महाराज करेंगे जिनका काम है। कह रहे बहुत अच्छे, तो उनको चिट्ठी लिख दो। ये बढ़िया बात बताइए, अब हल हुआ ना, चिट्ठी लिख दो। कहते हम कुछ नहीं लिखते, जो लिखना अपने आप लिख ले, जो जो चीज चाहिए अच्छे से बना बना के, राशन इतना चाहिए। पहले तो निमंत्रण दिया उन्होंने, उनके भाई ने, आप पधारिए, शादी है, घर में आदर सत्कार की, पहले एक पैराग्राफ लिख के फिर कहते हैं घर में राशन चाहिए, घी चाहिए, खांड चाहिए, ये चाहिए, आप कब ये भिजवा दें, और आप भी आए, आप बता भी दें कौन सी तारीख को आएंगे, हम टांगा भी भिजवा देंगे। बेचारे ने बड़े अच्छे से चिट्ठी लिख दी, कह रहा महाराज जी हस्ताक्षर करो। तो फिर कहते महाराज जी तुरंत पानी की बाल्टी लेकर आओ। आज्ञा का पालन हुआ, बाल्टी ले आए पानी के, कह रहे डाल चिट्ठी डाक में। वो दाएं बाएं देखे, कह रहे कहाँ डालनी है चिट्ठी, कह रहे इशारा किया डाल, कह रहे एक घंटे बना के चिट्ठी लिखी पानी में डालने को कह रहे हैं। तो कहते आंख दिखा के जब जोश से बोला तो उसने डाल के कहा धो दे अब इसे, उन्हें धो दी, कह रहे जा पहुंच गई तेरी चिट्ठी। बेचारा बोलता हुआ निकला, कह रहे वाहरी डाक वारी चिट्ठी, ये क्या किया, इतनी मेहनत इतना सब, रोता रोता बेचारा गया। तीन दिन बाद ठीक जवाब आता है, एक सेठ आता है और सारा कार्य काम सारा सारा कारभार संभाल लेते। और मेरी जो बड़े बुजुर्गों से बात हुई महाराज जी के गांव के, वो कहते हैं महाराज जी ने खिचड़ी बनवाई, क्योंकि किसी ने कहा ये क्या खिलाएगा, झंडू देते तो खिचड़ी खिला देगा, घुटवा देगा। तो कहते महाराज जी आपकी खिचड़ी ही बनेगी फिर तो। और कहते पांच गांव में आज तक किसी ने ऐसा भोज नहीं जीवा, इतना स्वादिष्ट वो भोजन बना।
तो इतने निर्वित्र जैसे परमहंस रामरतन महाराज जी हैं, या हमारे हृदय में इतनी भीड़ लगी हुई है, क्या हम उतने फोकस्ड हैं? यही ये प्रकरण है। राज्य तो मिलना चाहते हैं, उनसे बड़ी शक्ति कौन है जो उन्हें रोक रहा है मिलने से? वो है हम। सामने होते हुए भी ध्यान ना दो, तवज्जो ना दो, महत्व ना दो, तो क्या करें श्री राज? क्या धनी देवचंद्र जी से लेके अब तक कितने परमहंस आए, रामरतन महाराज जी आए, सरकार श्री, क्या मेरी फेरी लगी रहेगी जब तक रूहें नहीं जगेंगी? क्या नहीं लगे उन्होंने? उन्होंने तो कितने तन धारण करके बार बार ये बात बोली, लेकिन क्या हमारा दिल धड़का? क्या इंद्रावती जी की तरह हमारे दिल में आया तुम देखो मैं क्यों ना देखूं? क्या आज भी हमारे मंदिरों में जाके हम अर्जियां ये नहीं लगाते, ये काम हो जाए, ये सुख सकुशल हो जाए, बच्चा अच्छे से पढ़ जाए, ये काम बन जाए, वो बन जाए? कितने हैं हम में जिसको वाकई दर्द है, जिनको है वो उन्होंने पा लिया। तो ऐसा नहीं है कि उनके आने में देर है प्राणाधार सुंदर साथ जी, हमारे बुलाने में वो दर्द नहीं है, क्योंकि जिन जिन ने बुलाया, जिन जिन ने चाहा, वे वे परमहंस मिलते हुए आ रहे हैं। ब्रह्म मुनियों की bitak इस बात की गवाही देती है। तो सामने बैठे श्री राज, लेकिन हमारे दिल में क्या चल रहा है? माया का काज। तो कैसे हो? और इसी के उपलक्ष्य में ये बात आई है, चौपाई आई है। आज का जो प्रकरण है kirantan ग्रंथ प्रकरण नंबर नवासी। हमारे बीतक बैठक खत्म होने के बाद मंथन भी जो करना चाहते हैं सुंदर साथ, वो नोट कर लें। पहली चौपाई, ये पूरा प्रकरण मेरा बड़ा फेवरेट है, एक एक चौपाई। आज की बैठक में बहुत आनंद होने वाला है। चलो चलो रे साथ आपणी जइए धाम, आपणी जइए धाम, आपणी जइए धाम। चलो चलो रे साथ जी आपणी जइए धाम। मूल वतन धन ये बताया, मूल वतन धनी ये बताया, जित ब्रह्म सृष्टि श्यामा जी श्याम। चलो चलो रे साथ जी आपन जी। अब इस एक चौपाई में इतनी बात है, मैं कितना विस्तार करूं। ये एक चौपाई ही दो तीन घंटे की, मैं कोशिश करता हूं थोड़ा संक्षिप्त में बताने की। सबसे पहले हमें शर्म आनी चाहिए जब पति हमारा कह रहा है चलो और हम कह रहे हैं अभी रुको, बैठो। ये श्रीमुख है, धनी क्या कह रहे हैं चलो। धनी के साथ आए, पति के साथ आए, कहीं भी आए, घूमने आए, कहीं परिवार में आए, वो क्या कह रहे हैं चलो। वो मम्मी के साथ तो बैठी नहीं, थोड़ी देर तो बैठ जाओ, होना चाहिए ऐसा। वो भैया तो अभी आए ना, थोड़ी देर उनको टाइम दे दो। कह रहे चलो, तो मतलब चल दो। क्यों चल दो? क्योंकि वो तुम्हारा भला जानते हैं। क्यों चल दो? क्योंकि केवल एक वही सत्य है। क्यों चल दो? क्योंकि तुमने मांगा और उन्होंने तुम्हें ये स्वप्न का खेल दिखाया। अब ये स्वप्न तुम्हें पीड़ित कर रहा है, इसलिए वे कह रहे हैं। जब तुम्हारे कहने पर वो तुम्हें ला सकते हैं, दिखा सकते हैं, तो उनके कहने पे अब हमें चल भी देना चाहिए। क्यों चले दो? क्योंकि तुम्हारी पीड़ा से, तुम्हारे दुख संताप से उनके हृदय में भी तो पीड़ा होती होगी ना सुंदर साथ जी। कई जन कहते हैं भाई अक्षरातीत तो दुखी नहीं होते, उनको तो ये स्वप्न स्वप्न ही लगता है, माया छू के नहीं गई। लेकिन मैं समझता हूँ जो हमारे जो हमें इतना प्रेम करते हो और हमारे हृदय ऐसे छन्नी छन्नी देखते हो, तो क्या उनके दिल में कुछ भी नहीं होता होगा? वो हा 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 करके हंस रहे होंगे। मुझे तो नहीं ऐसा लगता। वाला जी जो इतने संवेदनशील हैं, हमारी पीड़ा में कुछ तो पीड़ित होते ही होंगे ना। तो अगर वो कह रहे हैं चल दो तो चल दो, चलो चलो रे साथ जी। जाने को भी कहा कह रहा है, आप जाइए धाम, घर चलते हैं। घर, घर से सुंदर कुछ भी नहीं होता। घर, That's the safest place, most beautiful place, जहां हम जैसे हैं वैसे रह सकते हैं। बाहर तो बनना पड़ता है ना, बाहर तो जब आप समाज में जाते हैं, सोसाइटी में जाते हैं, कहीं जाते हैं, तो उनके हिसाब से आचरण करना पड़ता है। घर आप जैसे हैं वैसे रह सकते हैं, कोई सीमा नहीं, कोई बंधन नहीं, कोई मर्यादा नहीं, कुछ भी नहीं। घर चलते। साहब कहते थे, <laughs> कह रहे अकल नहीं, समझ नहीं आई कि आजकल के लोगों को अकल कहाँ गई। अपने घर छोड़कर, घर के साफ सुथरी चद्दर छोड़ के घूमने जाएंगे विदेश, घूमने जाएंगे बाहर, और वहां पे लोगों के इस्तेमाल की हुई चद्दरें, गंदी चद्दरों पे सोते सोएंगे जाके, और बड़े खुश हो रहे हैं। अपने घर के साफ सुथरे खाने, साफ सुथरे बर्तन छोड़ के झूठे कूटे पता नहीं जाने कैसे कैसे हाथ लगे, खाना खा के बड़े खुश होते हैं। आहा, हम किस तरह से अपने घरों में चदरें रखते हैं, किस तरह से बर्तन साफ रखते हैं, जिस तरह से हम सब्जी धो धोकर हम किस तरह से बनाते हैं, कोई बना सकता है बाहर? बना ही नहीं सकता। घर चलते हैं। यहाँ तो परेशान हो गए साहब यहाँ का खा के। मैं आपको सत्य घटना बताता हूँ। मुझे पर्सनली साउथ इंडियन बहुत पसंद था खाने में। तो एक बार हम लोग, डेढ़ महीने का ट्रिप था हमारा, पूरा मद्रास से लेके त्रिवेंद्रम, भारत के आखिरी कोने तक पूरा साउथ हमने घूमने के लिए कवर किया। बचपन की मैं बात बता रहा हूँ, मैं शायद बारहवीं में होऊंगा कि फर्स्ट ईयर में होऊंगा, माता पिता के साथ। डेढ़ महीना क्या खाया? डोसा इडली वड़ा, डोसा इडली वड़ा, कि हम तरस गए नॉर्थ इंडियन खाने को। कहीं जाते भी थे तो वहां उनको बनाना नहीं आता था अच्छे से। जब मैं दिल्ली वापस आया तो किसी ने कहा ना भाई क्या खाना है, डोसा। मैं कहा कतई नहीं, नफरत हो गई है मुझे खा खा के डोसा। साउथ इंडियन का नाम ले लेना एक साल तक। इसी तरह से इस माया में आके एक बार को तो अच्छा लगा यहां आके, अब नहीं लग रहा। रूह की वास्तविक परेशान हो गए माया खा खा के। अब रूह को उसकी असल खुराक चाहिए, पीना दीदार, खाना दीदार। काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, ईर्ष्या बहुत खा ली। अब तो उल्टियां भी हो गई, तबीयतें भी खराब हो गई। यही स्वाद चखने आए थे ना धाम से, यही तो मांगा था कि धनी बताते गए, हमें लगा पता नहीं कितनी सुंदर जलेबी है, खा के आते हैं।
खा लिया, सारी भावनाओं को देख लिया खा के, मोह लोभ सब देख लिया। अब क्या करना है? खाना दीदार पीना। हमारे घर में वो मिलेगा सुंदर साथ जी, क्यों नहीं चल लेते? आपकी असल खुराक मिलेगी, खाना दीदार पीना दीदार। कितनी मिलेगी खुराक? अनलिमिटेड। <laughs> कोई लिमिट नहीं। कितना दीदार मिलेगा राज्य का? अनलिमिटेड। पानी पीना दोस्ती हक की, हमारा पानी क्या है? राज्य से दोस्ती प्रेम। कितना मिलेगा? अनलिमिटेड। तो फिर चलते हैं। देखिए राज्य लालच भी दे रहे हैं, जैसे छोटे बच्चे को मनाते ना, बेटा चलो चलो वहां, नहीं हमें नहीं जाना पार्टी में शादी में, अरे वहां पे रिंकी होगी, टीनू होगा, तुम्हारा वो होगा, तुम चलो चलो मौसी जी होंगी, है ना। बच्चे को ऐसे राज्य हमें क्या लालच दे रहे, करे चलो भाई चलो चलो रे साथ आपन जाइए धाम, मूल वतन धनिये बताया। वहां कौन कौन होगा? जित ब्रह्म सृष्टियां होंगी, तुम्हारी सारी सखियां होंगी वहां पे, चलो चलो। तुम्हें लाड प्यार करने वाली सखियां होंगी, तुम पे जान निछावर करने वाली सखियां होंगी, खुद से ज्यादा तुम्हें प्यार करने वाली तुम्हारी सखियां होंगी। यहां का तो मैं देख के बड़ा ही दंग रह चुका हूं माहौल। <laughs> यहां की बात नहीं करेंगे, वहां की बात करते हैं। वहां हमें सखियां हमसे ज्यादा प्यार करती हैं, वहां सखियां हमें अपने से भी ज्यादा अच्छा तैयार करती कि आज बालाजी तुझे देखे तो कहीं और नजर जाए ना। वहां पर जब धनी किसी एक सखी को बुलाते हैं, या जैसे मान लीजिए हमें ही अपने पास बुलाते हैं, तो हमसे ज्यादा औरों को खुशी होती कि आज देखो उसे कितना लाड मिल रहा है राज्य का, आज देखो उसको कितनी मौज लग गई, आज तो धनी ने कैसा लाड किया उसको। वो राज्य कह रहे चल चल वहां चलते हैं जहां तेरी सखियां हैं, जहां पर बारह हजार सखियां और चालीस जुत हैं। प्रत्येक जुत में कितनी सखियां हुई? तीन सौ। हर जुत में तुम्हारा प्यार है। मूल मिलावे में अभी तो देखो सब फरामोशी में है, ठीक, सब सखियां नींद में है या श्यामा जी भी नींद में है। जब हम जागृत बैठे होते हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, युगल स्वरूप मान लीजिए बैठे हैं, सखियां बैठी हैं और सब जागृत हैं, आपको राज्य को प्रणाम करने जाना है, तीन सीढ़ियां आप चढ़ के चबूतरे पर आते हैं, आपको राज्य तक पहुंचने पहुंचने में जाने कितने घंटे लग जाएंगे। क्यों? दो कदम चलेंगे, ये वाली सखियां खींच लेंगी जुत की, उनके साथ हंसेंगे आप, बोलेंगे, बातें करेंगे, कुछ कुछ लाड करेंगे, अटकेलियां होंगे, फिर आपको मुझे राज्य को तो प्रणाम करने दो, फिर आप उठकर चलेंगे, फिर ये जुत खींच लेगा। अभी तीन सौ का एक जुत का है, लेकिन फिर ये आगे फर्दर और डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं जुत, कोई दस का, कोई बीस का, कोई पचास का, कोई सौ सखियों का जुत, कोई दो दो का सखियों का जुत बन के पूरी चारों तरफ से घेर कर बैठ जाता है बालाजी को। और हर जुत से आपका प्यार है, तो हर जुत अपने पास खींच खींच के बिठाएगा, लाड करेगा, बात करेगा, हंसी ठठेली करेगा। करते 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 जाने में जाने कितनी देर लग जाती है राज्य तक पहुंचने में। इतना प्रेम है हम सखियों का आपस में। आज तो हम लड़ रहे हैं ना, राज्य के लिए लड़ रहे हैं। जाने राज्य ने जितना सीरियसली लिया ना इश्क रबत को, जब हमने आपस में मसलत करके कहा कि हराते हैं राज्य को, कह रहे अच्छा आपस में एक टीम बना के मुझे आउट कर दिया टीम से, चलो अब तुम्हारे ही आपस में डंडे बजवाता हूँ। इसलिए देखो आज क्या डंडे बजते हैं, अरे क्या ऐसे राज्य मिलते हैं, क्या ऐसे पाए जाते हैं, ऐसे करते हैं। राज्य के लिए लड़ रहे हैं हम एक दूसरे से। Paramdham जाके हंसी हंसेंगे, अल्लाह ये तो साथ बैठी थी, इससे इतनी नफरत करी मैंने, इतनी झगड़ा किया। हम्म तो बड़ा ही सीरियसली ले लिया राज्य ने इस खेल को, इस इस बात को जब हमने आपस में मसलत कर ली। लेकिन फिर भी याद तो करो, धाम में जब भी हमारा आपस में इतना प्रेम था कि राज्य को हराने के लिए हम सब एक हो जाती थी कि क्या करें, और फिर क्या हल क्या निकलता, इंद्रावती जी को बुलाओ, वो ही हराएंगे बालाजी को। रामतों में हराने के लिए तो इंद्रावती जी को ही बुलाओ। कैसे हम मिलकर बालाजी को हराते थे। बालाजी अगर हारे भी नहीं तो आपस में मिलकर इतनी हूटिंग करेंगे कि हरा दिया जी, हरा दिया। <laughs> वो प्यार राज जी कह रहे हैं वहां चलना। जित ब्रह्म सृष्टि श्यामा जी श्याम, श्यामा जी इस दुनिया में हमें सबसे ज्यादा प्यार करने वाली श्यामा जी। श्यामा जी का अगर आप अंश देखना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं ना उनके दिल को, तो सतगुरु को देख लीजिए। जैसे मेरे सतगुरु सरकार साहब, इस पूरी दुनिया में उनसे ज्यादा हमें कोई प्यार नहीं कर सकता। अपने को कष्ट दे दे के, अपने को तकलीफ दे देकर भी हमारी सेवा करते थे। अपनी सेहत का बिल्कुल ध्यान ना देते हुए भी शहर शहर नगर नगर जाके जागनी कार्य करते थे। हमें अपना भला नहीं सोचता था, लेकिन उनको दिन रात हमारा भला सोचता था। नए नए प्रकरण, नए नए ग्रंथ, नए नए प्रमाणों के साथ, नए नए तरीकों से हमें बनाते थे।
अगर ट्रू सेंस में हमें इस दुनिया में आने के बाद किसी ने प्यार किया तो सिर्फ सदगुरु ने। और सच्चे सदगुरु तो वो होते हैं जो तन छोड़ने के बाद भी प्यार करते हैं। यहाँ तो दुनिया में कोई जीते जी नहीं प्यार करता सुंदर साथ जी। यहाँ के प्यार को तो मैं क्या बोलता हूँ, वो सीजनल फ्लू। डॉक्टर कहता दवाई लो ना लो, दो तीन दिन में उतर जाएगा। <laughs> ऐसे यहाँ पे भी प्यार होता है, बुखार चढ़ता है उतर जाएगा, चिंता ना करो, ज्यादा नहीं रहता। और एक सतगुरु है, आज भी सरकार साहब हम सबका मार्गदर्शन करते हैं, बुलाओ तो सही दिल से। आज भी राम परमहंस राम रतन महाराज जी हमारा मार्गदर्शन करते हैं, सहयोग करते हैं, मदद करते हैं। कार्य अगर कहीं फंस जाए तो उसे सिद्ध करते हैं, अगर दिल से बुलाओ तो सही। ऐसे बाबा दयाराम साहब, जुगलदास महाराज जी, ज्वारदास महाराज जी, मंगलदास महाराज जी, किसी भी परमहंस की बात करो, अगर श्यामा जी का अंश देखना चाहते हो ना, उनके प्रेम को, उनके स्नेह को, सतगुरु राज्जी से प्रेम करके हमें इंस्पिरेशन देते कि ऐसे प्रेम करना है राज्जी से, इतना प्रेम करना है। वो हमें इंस्पायर करते हैं बाय their actions. एक प्रवक्ता में और सतगुरु में यही फर्क होता है। प्रवक्ता केवल प्रवचन करता है, सतगुरु करके दिखाता है। एक प्रवक्ता के शब्द जो आपको है प्रेरित करते हैं, सतगुरु के एक्शंस आपको प्रेरित करते हैं। उनको वाकई में प्यार है राज्जी से, और उनको देख के लगता है कि हमें भी हो जाना चाहिए। उस सुंदर दृश्य को देखकर, उस सुंदर अवस्था को देख के दिल करता है हमारी भी ये हो जाए। श्यामा जी हमें बहुत प्यार करती। अब ये तो बात हुई यहाँ की, अब मैं बात अगर करूं Paramdham की, श्यामा जी के हृदय में गंजान गंज प्रेम है राज्जी के लिए, लेकिन लीला का मौका हमेशा सदैव सखियों को देते हैं। सखियां लाड करती हैं, श्यामा जी बैठ के निहारती, क्योंकि हम उनका अंश है ना, उन्हीं के नूर का तो नूर है। उनको ऐसा लगता इन हमारे माध्यम से वो ही तो कर रही है राज्जी से। जैसे आ, संसार का भी एग्जाम्पल अगर मैं मसाला इत का लेके समझाना चाहूं तो, अगर एक आ, महिला अगर मान लीजिए गायकी गायिका बनना चाहती थी, डॉक्टर बनना चाहती थी कुछ, और वो नहीं कर पाती, और वो अपनी संतान को आगे प्रेरित करती और वो कहते तो इसके माध्यम से मैं बन तो गई, मेरे वो ख्वाब पूरे हो तो गए, मेरा दुनिया देखने का अगर ख्वाब था तो इसकी नजर से देख तो रही हूँ, अभी घूम तो रही है जगह जगह। तो यहाँ तो ये संतान संतान की बात, इससे करोड़ गुना ज्यादा प्रेम श्यामा जी हमसे करती है।
हम श्यामा जी के ही तो अंश हैं। हम बारह हजार सखियां श्यामा जी का हृदय ही तो है। तो वे बैठी रहती हैं मौन गंभीर, और हम राज्य को लाड करते हैं। कई जन कहते हैं अरे भाई हम ही श्यामा जी ही क्यों बैठे राज्य के पास, हम क्यों ना बैठे। मार्फत में आने के बाद ना बुद्धि थोड़ी खराब हो जाती है, नकली मार्फत में, असली वाली में नहीं बात कर रहा। वो डिजर्व करती हैं। जैसे घर में स्थान किसको बड़ा दिया जाता है, जो जितना रिस्पॉन्सिबल होता है उसी को सब रिगार्ड करते हैं ना ज्यादा, जो ज्यादा प्यार करता है। जैसे माँ है, खुद उस गीले में सो जाएगी बच्चा जब बेड खराब कर देता है, और खुद गीले में सो के बच्चे को सूखे में सुला देगी, तो उसका दर्जा ऑटोमेटिकली ज्यादा हो गया ना। तो वो डिजर्व करती हैं, वो उन्होंने अर्न किया है। वो हमसे इतना प्रेम करती है कि आपका, आप जब उनके हृदय को, उनकी भावनाओं को, उनको जान जाओगे तो खुद ही बैठाओगे। आप खुद ही सोचिए ना, अपने अपने हृदय में सदगुरु का भाव लीजिए। अगर मान लीजिए राज्य आ जाते हैं, सिंहासन पर आपके सामने विराजमान होते हैं, तो क्या करोगे आप? सदगुरु को बैठाकर पकड़ कर नहीं लाओगे कि आप बैठो इनके पास? हम चरणों में बैठते नहीं, यहाँ बुद्धि समझ आती, वहां क्यों नहीं समझ में आती कि इन्होंने ज्यादा मेहनत करी है खुद के लिए भी, आपको राज्य को पाने के लिए भी, और हम पर भी मेहनत करी है, तो सदगुरु आप ही बैठे राज्य के साथ। तो जित है ब्रह्म सृष्टि श्यामा जी श्याम, और वहां कौन है? श्याम है। सबसे सुंदर नाम श्याम। मैं कहता हूं इस नाम में खो जाइए, भूल जाइए बाकी सारा नाम। सब बेवजह है, बेमायने है, झूठ है, स्वप्न है। बस लिख लो अपने हृदय पे ये नाम श्याम। हम लोग बहुत लकी हैं क्योंकि हमें राज्य प्यार करते हैं, लेकिन ये दुर्भाग्य है हमारा कि हम उल्टा राज्य को प्यार नहीं करते, हम संसार को प्यार करते हैं। हमने अपना दुर्भाग्य खुद लिखा है, हमने अपने भाग्य में, अपनी जिंदगी में दुख तकलीफ खुद लिखी है। ये बात आज समझ के जाइएगा, कैसे लिखी है? राज्य को छोड़ के संसार को प्यार करके, राज्य से ज्यादा संसार को महत्व देके, सत्य को छोड़ के असत्य के पीछे भाग रहे हैं दिन रात।
होना यह चाहिए था कि चाहे हम घर में हो, परिवार में हो, व्यापार में हो, नौकरी में हो, हमारे हृदय में राज्य होने चाहिए थे। और होता ऐसा है कि हम मंदिर में हो, आश्रम में हो, ध्यान में हो, वाणी पढ़ते हो, हमारे दिल में ध्यान में माया रहती है। तो हमने खुद अपना दुर्भाग्य लिखा है, हमने खुद अपनी जिंदगी में तकलीफ लिखी है, किसी ने नहीं। आपको कोई और दुख नहीं दे रहा, हम ही अपने आप को दुख दे रहे हैं, क्योंकि हम श्याम को भूल गए। वे प्रेम करे जा रहे हैं, हम उनसे तो लेते हैं और संसार में लुटा रहे हैं। वे लाड किए जा रहे हैं और हम उनसे तो लाड ले लेते हैं और फिर हमारे लाड आगे लुट रहे हैं। हमारे दिल में राज्य के लिए लाड नहीं आता, कभी नहीं आता। दुनिया में आता, इसको गिफ्ट दे दें, उसके लिए वो कर दें, उसको वो चीज चाहिए, उसको कभी नहीं आता राज्य के लिए कि राज्य के आपको भी कुछ लाड करें, आपको भी कुछ चाहिए। पता है राज्य को क्या चाहिए? कोई बता सकता है? क्या दे सकते हैं हम राज्य को? क्या चाहिए राज्य को? केवल हमारा समय, केवल हमारा दिल। धनी कहते हैं तन माया का माया को दे दे, मेरी नजर और दिल है, तेरा दिल और तेरी नजर ये मेरी मलकियत है, ये मुझे दे दे। दिल में सिर्फ श्री राज और नजर सिर्फ श्री राज की ओर। गुरुवाणी में इतनी सुंदर एक वो आती है कि जिन चरण कमल का आसरा चित चरण कमल विच रखी। जिन चरणों के आसरे बैठे हो भाई, नजर तो वहीं रखो फिर उन्हीं चरणों में, जिसके आसरे जिसके भरोसे बैठे हो उसकी तरफ तो नजर रखो। तो राजी कहते हैं चलो चल घर चलते हैं। मूल वतन धनिये बताया जित ब्रह्म सृष्टि श्यामा जी श्याम, श्यामा जी श्याम, श्यामा जी श्याम, श्यामा जी श्याम, श्यामा जी श्याम। मैं, मैं सिमरन करता हूं या कोई भी सिमरन करता है, उसकी वजह जानते हैं आप लोग? राज श्यामा जी राज। कई बार क्या होता है, जब आप स्पेस शटल आसमान छोड़ते हैं ना अंतरिक्ष में, तो इतनी फोर्सेस है, एयर है, कई चीजें हैं, जिस वजह से ना शटल जो है दाएं बाएं डाइवर्ट भी हो जाती है अपने ट्रैक से। अब सी, उसके पास इतना ही ईंधन है कि सीधा सीधा जाएगी तो पहुंचेगी, दाएं बाएं हो गई तो ईंधन खत्म हो जाएगा और वापस नीचे गिर जाएगी। तो घूम रेडियस में ढूंढती है, वापस अपने ट्रैक पर आती है कि कौन सा सही ट्रैक था, तो पहुंच जाएगी। तो श्यामा जी श्याम, मैं भी अपने उसको ढूंढता हूं, मेरी धुरी, मेरी मेरा सेंटर, जिसके बाद सब सही हो जाता। आप कहाँ हो? श्यामा जी श्याम, राज श्याम राज। हाँ, दिखने लगे, महसूस होने लगे, सामने, बस काम बन गया, अब चलने दो। तो राज जी कह रहे हैं मूल वतन तुम्हारा मूल है, वो तुम्हारा वतन है। कौन अपने वतन नहीं जाना चाहता? किसको पराये देश में अच्छा लगता है? यहाँ की भाषा तुम्हारी नहीं, यहाँ की बोली तुम्हारी नहीं, खान पीन तुम्हारा नहीं, बात लोग तुम्हारे नहीं है। याद करी ना वो चौपाई, जो मोमिन होते इन दुनी की तो करते दुनी की बात, चलते चाल इन दुनी के जो होते इन मिसाल। यहां हमारी बात ही नहीं मैच करती। अपने वतन चलो, मूल वतन धन ये बताया। अब इसमें दूसरा प्रश्न बनता है, जाना कैसे है? चलो चलो रे साथ कोई सामान पैक कर लिया सबने, हम्म कपड़े डालने हैं, कहीं कोई टिकट खरीदनी है, वीजा लगाया नहीं लगाया, क्या करना है, चलना कैसे है? राजी तो कह रहे हैं चलो, चलना कैसे है? कहां से बस छूट रही है, पता लगा किसी को? भाई उस वाले जगह से बस जा रही है, चलो चलो वहां चलो पहुंचो, चलो तो कह दिया, वहीं तो बैठे हैं, चलना कैसे है? खेल में कैसे आए? नजर से, नजर वापस फेरनी है। दुख का कारण क्या है? राज्य को देख रहे थे, संसार देखने लगे। सुख कैसे होगा? वापस राज्य को देखने लग जाओ। आए कैसे खेल में? दिल से। दिल मुड़ गया ना यहाँ पे, दिल जुड़ गया ना संसार में लोगों से। हम्म दिल संसार में जुड़ा, दिल वापस राज्य से जोड़ दो, चलो हो गया। इतना सरल है, इतना सरल।
कहीं जंगल नहीं जाना, कहीं माला नहीं फेरनी, कहीं भगवान नहीं पहनना, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ दिल और नजर मोड़ दो। वो नजर जो सब कुछ देख रही है और क्या कर रही है, अनदेखा कर रही है उसे जो इस दुनिया में हमें सबसे ज्यादा प्यार करते हैं, युगल स्वरूप। कैसे चलना है? और इसमें इन जाहिरी नेत्रों के खुले होने या बंद होने की बात नहीं है, ये कुछ किसी भी अवस्था में हो सकते हैं। ये शरीर जाग रहा हो कि सो रहा हो, इसमें भी कोई महत्व नहीं है। आपका दर्द इतना होना चाहिए, रहनी इतनी होनी चाहिए, प्रेम इतना होना चाहिए कि जब सो तो सपना भी राज्य का ही आए। एक बार हम लोग ध्यान करने के लिए मैं panna ji गया था, तो आ, मेरे साथ एक और साधक थे, वे उनका भी ध्यान बहुत अच्छा लगता था, लंबा बैठते थे वो भी, करीबन आठ दस घंटे वो भी बैठा करते थे। तो एक दिन बड़े दुखी मेरे पास आए और कहते मेरे को आज सपना आया संसार का, मैं बड़ा दुखी, बहुत परेशान, डिप्रेशन में। मैंने उनको संकुल कर दिया, कोई बात नहीं, तो सपने है ना, सपने में हमारा कोई वो थोड़ी होता है कंट्रोल, आ गया तो आ गया संसार का। कहते नहीं, मैं कहीं ना कहीं तो आउट हो रहा हूँ जो ये सपना आया, नहीं तो मुझे सपना भी राज्य के अलावा कोई और नहीं आता, आना ही नहीं चाहिए था। मेरे मन में कहीं तो माया चली है, विचार चला है। मुझे इतना अच्छा लगा उनका ये उत्तर। तो ये शरीर सो रहा है कि जाग रहा है, आंखें खुली हैं कि बंद की बात नहीं है, ये बात है अंदर के नेत्रों की, जो सिर्फ उसे ढूंढते हैं, जो सिर्फ उसे चाहते हैं। जो हृदय में होगा वो नजर आएगा। सुंदर साथ जी, हृदय में श्रीराज होंगे तो क्यों नहीं नजर आएंगे? नजर देख कर भी ना देखिए ना संसार, हो सकता है ऐसा। कई बार घर में होता है ना, बच्चा बहुत शरारतें कर रहा है या कोई और व्यक्ति कुछ कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, देख के भी अनदेखा कर देते हैं। ऐसे संसार को अनदेखा करिए। कोई घर कई बार जीवन में आ, मिल ही जाता है ऐसा कोई व्यक्ति जो आ, जो माहौल को ऐसा कर रहा है, तो आप क्या देख के अनदेखा कीजिए, संसार को अनदेखा कीजिए और नजर धनी की ओर, क्योंकि ये संसार स्वप्न है, नाटक है।
अब इन, अब बहुत इंटरेस्ट दिखा लिया, अब रंग अब देखना ही नहीं नाटक, अब रंगमंच की ओर नहीं देखना, अब जो दिखा रहा है उसे देखना है। और अगर मैं और एक सही तरीका आपको बताऊं ना, इस नाटक को देखना भी है तो कैसे देखना है। इस नाटक के पीछे जो दिल काम कर रहा है, जो डायरेक्टर है, जिसने ये नाटक हमारे लिए बनाया, अब उस दिल को देखो कि उसने जो हर सीन बनाया है, हर चीज जो बनाई, वो किस दिल से बनाई है। अब चित्र को ना देखो, उसके पीछे के चित्रकार को देखो, उस दिल को देखो, क्यों बनाया उसने। इंद्रावती जी को हवसा किया तो क्यों किया? बिरहा की उस परिकाष्ठा में पहुंचाने के लिए कि जिसमें मिल जाए राजी। हमारे जीवन में भी जो भी कुछ घटित हो रहा है उसके पीछे के कारण कारज को जानिए कि क्या दिल है उनका, क्या मकसद है इसके पीछे, क्यों हम सबसे खफ, हमसे हर कोई खफा है, क्यों हमसे हर कोई रूठ रहा है, क्यों हमसे हर कोई दूर चला गया, क्यों जिसको मोहब्बत करी कभी मिली नहीं, क्यों सब हमसे नाराज रहते, क्यों जो पाना चाहा कभी पा नहीं सके, क्यों हुआ सब कुछ। उसके पीछे उसका दिल जानिए ना कि वे चाहते हैं कि बस अब ये जन्म ना खराब हो, अब व्यर्थ की चीजों में ना समय खराब हो। श्री राज जी महाराज आगे दूसरी चौपाई में कहते हैं, देखना ही है ना कुछ, क्या देखना है? माहौल मंदिर अपने देखिए, माहौल मंदिर अपने देखिए, देखिए खेलन के सब ठौर। क्या देखो, अपने माहौल को देखो। साहब कहते थे जिस दिन लड़की का रिश्ता तय होता है ना लड़के के साथ, उसी दिन से ख्वाब सजाने लगती है, मेरा कमरा कैसा होगा, मेरा घर कैसा होगा, मेरा रूम कैसा होगा, क्या उसमें बैल्कनी होगी कि नहीं होगी, मैं अपने रूम, अब उसे अपना, अब मायके में बचपन से रही है, वो उसे अपना घर नहीं लगता। माँ बाप भी कहने लगता है अपने घर जाके करियो, यहाँ ना हमें कोई ये बता ये करना कैसे करना, हम यहाँ ठीक है ऐसे। हमें नहीं समझ में आता हमारा घर कौन सा है, रंग माहौल हमारा घर है। जहां दुल्हा है वहीं तो दुल्हन की जीवन है। हमने तारतम ले लिया, संबंध जोड़ लिया, अब दिल में क्या होना चाहिए?
मेरा घर कैसा, मेरा माहौल कैसा है, एक एक बारीकी जाननी है मुझे। क्या आ, पर रंग महल की गलियों में गिलम बिछा है? गिलम बिछा है तो कौन से रंग का है? क्या उसमें कोई डिजाइन आया है? क्या वो डिजाइन चेतन है? क्या अगर उस द, द, कालीन में नहर बनी है, पानी बना है, मछलियां बनती हैं, तो कहीं वो तैरती तो नहीं दिखती? दीवालों पे क्या है? क्या चित्रकारी है? क्या उस पे पेंटिंग्स लटकी हुई हैं? क्या उसमें नक्शकारी है? क्या उसमें नगों का जड़ाव है? छत कैसी है? मुझे जानना है। थंब कैसे हैं? क्या थंबों में सीढ़ियां हैं ऊपर नीचे जाने के लिए? क्या उनमें नक्शकारी है? मंदिर कैसा है मेरा? मुझे सब जानना है। जब रूह के हृदय में जब जागरूकता आती है तो ये चाहत उपज उपजती है। वो पूछती है धनी से, मुझे अपने घर की गली गली जाननी है, आप लेके चलो ना, दिखाओ ना। अर्जी तो कीजिए, चाहत तो लीजिए, दिखाएंगे ना, क्यों नहीं दिखाएंगे? माहौल मंदिर अपने देखिए, माहौल मतलब अपने माहौल देखिए ना, रंग महल, और उस रंग महल में भी हमारा रंग परवाली मंदिर। अपने मंदिर को देखिए ना, कैसा है मेरा मंदिर, कैसी है मेरी सेज्जा। क्या हमने कभी सोचा हमारी सेज्जा कैसी है? बेड कैसा है? चौकोर है, गोल है, पिलर्स लगे हैं, कर्टन लगे हैं कि नहीं लगे, कैसे झूले हैं, क्या करते हैं हम अपने मंदिर में? हमारा माहौल, हमारा मंदिर यादों से भरा हुआ है राज्य और हमारे प्रेम स्नेह के। हमारे और राज्य के चिरकालीन प्रेम की साक्षी है वो महल और वो मंदिर। हम जाएंगे तो याद नहीं आएगी, उन सारे लम्हों की याद आएगी। इसीलिए राज्य कह रहे हैं, देखिए ना, माहौल मंदिर अपने, क्या बोला, अपने देख, मेरे नहीं कहा, तेरे हैं, मेरा कुछ नहीं है। साहब कहते थे भाई राज्य का तो सिर्फ बोर्ड लगा है बाहर, अंदर ऐसे होता है ना, बाहर लगा होता है मिस्टर गुप्ता, अंदर तो कुछ नहीं चलता उसका। मैं कई बार ये बात बताता हूँ जब हम लोग चर्चनी कराते हैं ना कि रंग परवाली में कितने मंदिर हैं, पांचवी भौम में कितने मंदिर हैं? बारह हजार, बारह हजार एक। श्यामा जी, श्यामा जी भी तो हैं, ठीक है। राज्य का कोई मंदिर ही नहीं है, बस बोर्ड लगा हुआ है बाहर, अंदर कोई मंदिर नहीं है।
इसलिए अपना कहा ही नहीं उन्होंने कि मेरे देख, कहा अपने देख, तेरे देख। उनका तो कुछ है ही नहीं, उनके तो सिर्फ आप हो। इसलिए कह रहे, अपने देख, माहौल मंदिर अपने देखिए, मेरे मत देख, मेरा नहीं है तेरा है। माहौल मंदिर अपने देखिए, देखिए खेलन के सब ठौर। दुख के ठौर देख लिए, अब सुख के ठौर भी देख लो सुंदर साथ जी, या रह गया किसी का? देख लिए ना दुख के सारे ठौर। बड़े महाराज जी कहते थे भाई नरक का द्वार है सारे यहाँ, नरक ही नरक है, यहाँ कहाँ देखने जा रहे हो? एक बार एक मंदिर की स्थापना के लिए बड़े महाराज जी सुंदर साथ के साथ गए, तो वहां से नजदीक कोई हिल स्टेशन पड़ता था, मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा। तो सुंदर साथ ने कहा महाराज जी हम वहां हो आए। तो महाराज जी ने कहा भाई सब नरक के ठौर हैं, जाना चाहो तो जा लो। वो गए घूमने, वहां कोई विपदा ही समस्या ही करे, महाराज जी बड़ी मुश्किल से बच के आए। कहते कहा तो सही, वक्त कठिन है, खेल कठिन है, यहाँ न करना सैर, कान पकड़ के वक्त काट ले, यहाँ न करना सैर। ऐसी करके कुछ लाइन आती है महाराज जी के जीवनी। एक अपने घर देखो, नरक के ठौर देख लिए तो अपने अर्श के ठौर भी देख लो। हर एक से दिल लगा के देख लिया, अगर हर जगह घूम फिर के देख लिया ना कहीं कुछ नहीं है, तो अब असल की तरफ मुड़ो। माहौल मंदिर अपने देखिए, देखिए खेलन के सब ठौर। किस किस का साथ खेलते हैं हम Paramdham में? पहले प्रकृति के साथ खेलते हैं। Paramdham की वायु भी हमारे साथ खेलती है। ये वायु भी चेतन है, ऐसे चलती है, ऐसे चलती है कि आपकी <laughs> कितनी बात बताऊं। ये जमुना जी भी चेतन है, ये भी आपके साथ खेलती है। जमुना जी में जाके देखिए कैसे कैसे लाड करेगी। Paramdham के वृक्ष भी आपके साथ खेलते हैं। रास में चौपाई आती कि चंद्रमा भी उतर कर नीचे आ जाता है। तो Paramdham की बात सोचिए क्या होगा। Paramdham की प्रकृति भी आपके साथ खेलती है। और कौन खेलता है? Paramdham के पशु पक्षी आपके साथ खेलते हैं, खूब लाड करते हैं, खूब खेल करते हैं आपके साथ। इसीलिए उनको वाणी में कहा खेल खुशहाली। Paramdham के पशु पक्षियों को क्या नाम रखा है वाणी में? खेल खुशहाली। खेल खेल के आपके साथ खुशहाल करते हैं। हर एक पशु, हर एक पक्षी का उद्देश्य होता है आपको रिझाना, आपको लड़ाना।
हमारी जहां मैं रहता हूँ जिस अपार्टमेंट में, वहां पे बिल्लियां हैं बहुत सारी, तो छोटे छोटे बिल्ली के बच्चे भी हैं। तो अगर मैं कभी वॉक कर रहा होता हूँ रात को, उनको प्यार करता हूँ तो घेर लेती हैं पाँव में, के आसपास ही घूमने लग जाती हैं, आपको पाँव रखने नहीं देती आगे, पकड़ लेगी आपके पाँव पको। तो उसको बोलो भाई जाने दे, नहीं जाने देगी उसको। एक बार आप उसको प्रेम स्नेह से अगर करो तो आपको इनोसेंटली देखती रहेगी आपको। तो मुझे लगता है यहाँ अगर ऐसे कर रहे हैं जानवर तो Paramdham के कैसे करते होंगे लाड। वो खेलते हैं आपके साथ, रिझाते हैं आपको, लाड लड़ाते हैं। अगर यहाँ के जानवर को प्यार चाहिए और आप प्यार देते हैं तो इतने आपके साथ वो लाड करते हैं कि आपकी टांग पकड़ेंगे, आपको जाने नहीं देंगे, आपका रास्ता रोकेंगे। तो Paramdham के जब हम बड़े बड़े गरुड़ों पे पक्षीराज के ऊपर बैठते तो क्या क्या लाड करते होंगे करतब लेते हुए हवा में। जब हम Paramdham की मछलियों पर बैठते होंगे क्या क्या गुलाटियां खा के हवा में, पानी में अंदर गहरा ले जाके लाड करती होंगी। छोटी छोटी गिलहरी कितने प्रेम से आपको फूल पकड़ाती होगी। कैसे आपको Paramdham के घोड़े अपने पीठ पर बैठा के आसमान की सवारी कराते होंगे। और कौन खेलता है? सखियां खेलती हैं, अलग अलग रामतें खेलती हैं। रास ग्रंथ में इसका संक्षिप्त में वर्णन आया है, परिक्रमा ग्रंथ में छोटी बड़ी रामत में भी वर्णन आया है। एक रामत मुझे बड़ी अच्छी लगती है जिसमें एक सखी गिर जाती है रेत में, दूसरी सखी उसे खींचती है, वो भी गिर जाती है। अब तीसरी दोनों को पकड़ के खींचती है और इस तरह से तीनों हंसती हैं। रेत में घसीटा जा रहा है एक दूसरे को। नाना प्रकार की रामतें हम सखियां आपस में खेलती हैं। मुझे कीकली की रामत बड़ी अच्छी लगती है। रास में वर्णन आता है हम सखियां वो रामत खेलती हैं। तो हम सखियां आपस में बहुत लाड करती हैं। वाणी में वर्णन आता है जब संध्या के समय में तीसरी भूमि से पाट घाट की तरफ सुखपालों में बैठकर युगल स्वरूप और हम सखियां जाते हैं तो हम सखियां बालाजी के नीचे से सिंह सुखपाल को निकालती हैं, कोई ऊपर से निकालती है, कोई दाएं से, कोई बाएं से, कोई ऊपर से फूल बिखेरती है। हम सखियां मिलकर खूब लाड करती हैं राज जी को। तो हम आपस में भी खेलती हैं। और किसके साथ खेलती हैं हम? एक रामत तो भूल ही गया, प्रेम की रामत जो हम धनी के साथ खेलते हैं।
सखी सखी प्रत्यय शाम, चाहे वो संध्या काल का समय और हम वनों में आए हुए हों, या रात्रि का समय हो जिसमें सुख सज्जा के सुख है, नौ से बारह, रात्रि के नौ बजे से सुबह के छह बजे तक हम बालाजी के साथ प्रेम विलास की रामतों में रमन करते हैं। धनी कहते हैं वहां चल, वहां देखना, देखना ही है तो कुछ। माहौल मंदिर अपने देखी, तेरे को समय ही नहीं मिलेगा, फुर्सत ही नहीं मिलेगी इन माहौल मंदिरों को देखने से। कहीं और देखती क्यों है? क्यों देखना है तुझे जाके आईफिल टावर? क्यों देखना है तुझे संसार की जगहों के नाम मुझे ज्यादा पता नहीं। क्यों तुझे अमेरिका देखना है, कनाडा देखना है, क्यों तुझे कुछ और देखना है, क्यों तुझे रंग महल नहीं देखना है? मैं आपको बताऊं, मैं अपने अनुभव से आपको बता रहा हूं। आप आठ साल आठ साल हौज कौसर पे लगाइए, चर्चनी भी समझिए, चितवनी में भी अनुभव कीजिए, फिर भी जब दसवां साल आएगा ना, कहोगे हैं ये वाली जगह तो मैंने देखी नहीं थी पहले कभी, ये वाला स्थान, ये वाली रामत अब तक मुझसे अछूती थी। इतना विस्तार है Paramdham पच्चीस पक्षों में, एक एक पक्ष को जानने में, डूबने में, लेने में दसियों साल लग जाते हैं। एक पक्ष की बात करना, और अभी तो पच्चीस पक्ष हैं, और फिर प्रत्येक पक्षों में भी अनंत पक्ष हैं। जैसे वर्णन आता है वाणी में कि Paramdham में आठ सागर है, परंतु हर सागर में अनंत सागर है, पूरा पूरा ब्रह्मांड है। मैं तो ब्रह्मांड कह रहा हूं, एक पृथ्वी तो बहुत छोटी चीज है, एक ग्रह तो बहुत छोटी चीज है, एक ग्रह पृथ्वी तो इतनी बड़ी है कि जमुना जी में गेंद की तरह तैरती दिखे, इतनी बड़ी पृथ्वी। अट्ठारह लाख कोस की जमुना जी बताया, वर्णन किया, अट्ठारह लाख कोस, इसको किलोमीटर में करेंगे तो इंटू टू करना पड़ेगा। पूरा ब्रह्मांड है एक एक पक्ष में। सागरों के ऊपर भी टापू माहौल है तो सागरों के नीचे भी ब्रह्मांड है, जहां हम सखियां जाती हैं। धरती पर ब्रह्मांड है तो आसमान में भी पूरे ब्रह्मांड है। पुखराज पहाड़ का तो वर्णन ही नहीं किया राज जी ने पूरा, किसी परमहंस में है वो वो क्षमता ही नहीं थी कि पूरा वर्णन कर पाए। पांच थंभों का वर्णन किया वृक्षों का, ढाई सौ भूम में आकर जुड़ गए। ढाई सौ भूम से हजार भूम तक इतना बड़ा वो है कि हिमालय रेंज छोटी पड़े उसके आगे, इतना बड़ा पुखराज पहाड़ है। और उसमें क्या वर्णन है, कहते हैं अपनी कल अपनी चितवन की दौड़ से देखो, अपनी आत्मा की दृष्टि से देखो, कितना वर्णन किया जाए। तो वो देखिए ना, जिंदगी तमाम हो जाएगी, पच्चीस पक्ष नहीं खत्म होंगे। और देखना भी है कि कुछ और देखें ही क्यों।
ये सब पराया है, वो अपना है। तुम घर खरीद लो, महल खरीद लो, देश खरीदो, फिर भी पराया, क्योंकि छोड़ के जाना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा ना। ये भी पराया है, ये भी छोड़ के जाना पड़ेगा। वो अपना है, वो कभी नहीं छोड़ सकता। तो माहौल मंदिर अपने देखिए और उनमें देखिए खेलन के सब ठौर। वहां अपने खेल खेलने के ठौर देखो, ठिकाने देखो, रामते देखो, लीलाएं देखो, डूब जाओ उसमें। कितना सुंदर जीवन होगा प्राणाधार सुंदर साथ जी। जैसे मान लीजिए मेरी चालीस वर्ष की आयु है, राज्य ना करे ज्यादा मेरी आयु हो, लेकिन मान ले संसारिक दृष्टि से अगर सत्तर अस्सी साल आयु बची है, राज्य ना करे हो इतनी, तो बीस तीस साल अगर सोचिए Paramdham पच्चीस पक्षों में ही बीते। मैं कहूं पता ही नहीं लगा समय कहाँ निकल गया, खेल कब खत्म हो गया, मैं तो पच्चीस पक्ष में डूबा रह गया, निकल ही नहीं पाया वहां से। कितना अच्छा है, कितना अच्छा जीवन होगा कि रंग माहौल से निकला तो हौज कौसर में चला गया, हौज कौसर से निकला था तो फूल बाग में अड़ गया, फूल बाग से निकला पुखराज पहाड़ चला गया, और इसी में ये तीस चालीस साल खत्म हो गए, पता ही नहीं लगा। और अभी तो पक्ष बाकी थे। कितना अच्छा हो। उन माहौल, उन मंदिरों में, उन खेलन के ठौर में ही हम इतने व्यस्त हो जाए। आगे क्या कहती है महामती? जित है लीला श्याम श्यामा जी, Paramdham Paramdham है श्याम श्यामा जी की वजह से। वहां खेल कौन रहा है? हर पशु, हर पक्षी, हर प्रकृति, हर वन, हर हर एक के अंदर खेल कौन रहा है? स्वयं अक्षरातीत। इसलिए वो सुंदर है, इसलिए आनंदमयी है, क्योंकि वहां कौन है? हमें इस दुनिया में सबसे प्यार करने वाले दो स्वरूप श्याम श्यामा। जित है लीला श्याम श्यामा जी, उनकी लीला है, प्रेम की लीला। यहां कौन सी लीला देख रहे हैं हम सुंदर साथ जी? हम अक्षर की लीला देख रहे हैं, सत्ता की। अच्छी लग रही है? मुझे तो नहीं लग रही। सत्ता की लीला किसको अच्छी लगती है? डंडा किसको अच्छा लगता है? रौब किसको अच्छा लगता है? गंदा बोलना सुनना किसको अच्छा लगता है? ऐसा नहीं, हमारे समाज में कई महापुरुष हैं जिन्हें गंदा बोलना ही अच्छा लगता है, वो एक अलग बात है। दिल दुखाने वाली भाषा जब तक बोले ना तब तक उनका खाना ही नहीं हजम होता। उनको लगता है ये अधिकार है। मैंने किसी को टोका भी, मैंने कहा आप ऐसा क्यों बोलते हैं? कहते सरकार भी बोलते थे। मैंने कहा कमाल है, उन जितना प्रेम तो किया नहीं, उन जितनी सेवा तो हमने की नहीं सुंदर साथ की, उन जितनी परवाह तो नहीं करी हमने, बस डांटना सीख लिया। हमारा अधिकार नहीं है।
सुंदर साथ को डांटने का अधिकार हमें नहीं। उनको दर्द था, हमें क्रोध है, अहंकार है, उनको दर्द था, वो दर्द में डांटते थे और जितना डांटते थे उससे दस गुना ज्यादा प्यार करते थे। कोई रूठ जाता था गलत बात पे भी तो भी मनाते थे। हम तो सिर्फ डांटना सीख गए, हम तो दिल दुखाना सीख गए। और बड़ा दुख लगता है जब कहो कि क्या कर रहे हो, वो छटनी हो रही है, जो लोग नाराज हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं। और मुझे इसीलिए Paramdham अच्छा लगता है क्योंकि वहां ये सारी लीलाएं नहीं है। वहां क्या है, कौन सी लीला है? श्याम श्यामा जी की प्रेम की लीला है। जित है लीला श्याम श्यामा जी, साथ जी बिना नहीं कोई और। कौन है Paramdham में? सिर्फ सुंदर साथ, सिर्फ सखियां। हम सुंदर साथ में कितना प्रेम होना चाहिए सोचिए। एक वतन हमारा, एक खसम हमारा, एक रहनी हमारी, एक घर हमारा, इतना सब कुछ। इतना संसार में उसी से प्रेम होता है जहां कुछ चीज कॉमन होती है। हम में तो सब कुछ ही कॉमन है। एक मिट्टी के बने हैं, एक मिट्टी के हैं। आपका मेरा टेस्ट कितना मैच करता है। आपको भी राज्य अच्छे लगते हैं, मुझे भी राज्य अच्छे लगते हैं। आपको भी उनकी बातें अच्छी लगती हैं, मुझे भी उनकी बातें सुनना अच्छी लगती है। हमारा कितना प्रेम होना चाहिए। तो राज जी कहते हैं वहां चलो जहां श्याम श्यामा जी और सखियों के बिना कोई और नहीं। हम सखियों को संसार नहीं अच्छा, मुझे तो नहीं अच्छा लगता जो संसार की बातें, इधर की बात उधर की बात, निंदा की बात, चुगली की बात, ये बात वो बात, उसकी बहू ये कर रही है, उसकी चाची ये कर रही है, उसका ये कर रहा है, उस जगह ऐसा हो रहा है, मुझे कुछ नहीं अच्छा लगता। हम सखियों को नहीं अच्छा लगता। हम सखियां जब Paramdham में मिलती थी तो मसलत करती थी और बात करती थी कहाँ की, धनी के गूढ़ प्रेम की रहस्य की बातें करती थी। तो राज्य कहते वहां चलो, वहां हम तीनों के अलावा, राज्य श्यामा जी सखियों के अलावा तुझे और कोई चौथा नहीं मिलेगा, सिर्फ हमारी लीला मिलेगी। तो मेरे ख्याल से तो ये निमंत्रण स्वीकार कर लेना चाहिए। आगे क्या बोलती है महामती जी? रेत सेत जमुना जी तला, रेत सेत जमुना जी तला, कई ठौर बन करे विलास। रेत, <clears throat> Jamuna ji के किनारे रेती का वर्णन आया है, सागरों के भी किनारे रेती का वर्णन आया है, कुंज वन की रेती का भी वर्णन आया है, कुंज निकुंज के वनों में भी रेती का वर्णन आया है, पश्चिम की चौगान में भी रेती का वर्णन आया है, और यहाँ तक कि कई कई परमहंसों ने सात वनों में भी रेती का वर्णन किया है। कई जन बागीचे घास का भी वर्णन करते हैं, चांदनी चौक में भी रेती का वर्णन आया है। Paramdham की रेत में चलने का क्या सुख है सुंदर साथ जी, कभी अनुभव कीजिए। कोमल कोमल, हल्की ठंडी, नरम नरम रेत जिसमें पांव मारते मारते चलते हैं हम लोग, बिल्कुल भोली नरम, राज्य के साथ लाड करते हुए जमुना जी के किनारे पर रेत पर चलने का क्या सुख है, सोचिए। सागरों के किनारे में बालाजी के साथ चलने का क्या सुख है। और ये तो सही चितवन में अनुभव, दिल ही नहीं करेगा आने का, दिल करेगा पूरी रात, रात्रि के नौ बजे से सुबह के छह बजे तक हम बालाजी के साथ सागरों के किनार पर आई रेती में बैठे रहे या वॉक करते रहे। तो रेत कैसी है? श्वेत, सेत मतलब श्वेत, रेत श्वेत जमुना जी तला, कोई कई ठौर बन कई विलास। और क्या है? जमुना जी है। और जमुना जी कहाँ जाके मिलती है? हौज कौसर ताल में। इन विलासों को याद कर राजी कहते हैं। कई ठौर बन करे, और वनों में भी कई ठौर हैं, कई ठिकाने हैं तेरे। वनों में नीचे मैंने जैसे बताया रेती का वर्णन आया है सात वनों में, वहां पर सिंहासन कुर्सियों की बैठक आई है, वनों में अंदर सुंदर सुंदर बैठक आई है। सीढ़ियों से ऊपर चले जाओ तो पहली भूमि में बड़ा सुंदर आनंद हो जाता है, फूलों के, बेलों की, पत्तियों की पूरी भूमि बनी हुई है। फिर उसके ऊपर उसकी चांदनी पर चले जाओ तो चांदनी पर बालाजी के साथ बैठने का, सखियों के संग दौड़ने का, घुड़सवारी का, पशु पक्षियों की सवारी का सुख मिलता है। कई ठौर है, कई तरह के विलास है। राज्य कहते हैं करना। अब उन्होंने एक शब्द पूरे सागर को गागर में पिरो दिया कि कई ठौर बन करे विलास। अब आप याद करो, ये आपके ऊपर छोड़ दिया। मैं आपको सही तरीका बताऊं वाणी पढ़ने का, इसे पढ़िए, आंखें बंद कीजिए और याद कीजिए अपने विलास को।
क्या क्या विलास करते हैं वनों में वाला जी के साथ। नहीं तो अभी हमारी बुक रिलीज होने वाली है थोड़े ही समय में, Paramdham पच्चीस पक्ष, Paramdham Darshan परम आनंद की ओर। तो उस बुक में आप एक चैप्टर आता है कुंज निकुंज का, उसको आप पढ़िएगा कैसे विलास होता है। जब हम सखियां वाला जी के साथ बट पीपल की चौकी में बड़े झूलों पर झूला झूलती हैं, तो ये झूले जो हैं वो नहरों के ऊपर पड़े हैं। तो हम सखियां जब वाला जी को झूला झूलते देखती हैं, उनके सुंदर चरण जो है वो जल को काटते हुए निकलते हैं, पानी को, तो वो दृश्य देखने वाला होता है। और उस उन चरणों से जब वाला जी जल उछालते हैं हम सखियों पर, तो वो चरणामृत की बूंदें पाकर जो आत्माएं तृप्त होती हैं, उन सुखों की बात की गई है। तो जब ये चौपाई पढ़े और उसका ये चरण पढ़े, फिर डूब जाइए Paramdham के पच्चीस पक्षों में, क्योंकि बहुत शॉर्ट में लिख दिया ना, कई ठौर बन करे विलास। याद कीजिए फिर उस विलास को। इश्क के सारे अंग भीगल, क्या, लेकिन प्रभु शर्त क्या है? इश्क में सारे अंग भीग जाने चाहिए। जब आप Paramdham के विलास को याद करो, जमुना जी को याद करो, हौज कौसर को याद करो, Paramdham की रेती को, तो एक बात याद रखना कि तुम्हारे वहां पर सारे अंग इश्क में भीग जाते हैं, रोम रोम भीग जाता है, एक एक रोम भीग जाता है धनी के इश्क में, डूब जाता है राज्य के इश्क में। और उसके लिए बड़े बड़े एक्शंस की जरूरत नहीं है। जमुना जी के किनारे रेती पे आप वाला जी के साथ जाकर सिर्फ बैठते भर। मुझे दुनिया का सबसे सुंदर पोज लगता है जब आपको राज्य के कंधे पे सर रखकर सिर्फ बैठने को मिल जाता है। आपने कभी वो चित्र देखा है जिसमें सखियां ऐसे वाला जी के कंधे पर सर रखे, बस पता नहीं क्या जादू है राज्य में, इतने से हमें बहुत बहुत सुख मिलता है। लीजिए, इश्क में सारे अंग भीग जाते हैं। इश्क में सारे अंग भीगल, रहस्य रंग विनोद कई हास। अब मैं चाहूं भी ना तो इस चरण का अर्थ कर ही नहीं सकता एक घंटे से पहले। इतना कुछ है इस चरण में, क्या कह दिया, इश्क में सारे अंग भीगल, कई रहस्य रंग। <laughs> कैसे बताऊं इसे? जब हम राज्य के प्यार में पड़ते हैं और जब वाला जी हमें निहारते हैं तो हमें भी नहीं पता होता कहाँ कहाँ गुदगुदी हो रही है, कौन कौन से रंग हमारे अंदर, कौन कौन से आनंद हमारे अंदर फूट रहे होते हैं कि वो अंदर थे कैसे हमें पता नहीं होता। You get to know those feelings which you have never experienced before. आप उन उन रंगों से मिलते हैं, उन उन विलासों से मिलते हैं, उन उन आनंद से मिलते हैं जिनसे जिनके बारे में कभी आपने जाना ही नहीं था कि वो भीतर हैं। कई रहस्य खुलेंगे आपके हृदय में जब धनी के प्रेम में डूबकर आप धनी की ओर या राज्य आपकी ओर देखेंगे। रहस्य, रंग, विनोद, कई हास, और कई तरह से हंसते हैं। हंसना भी कई तरह का होता है। एक कोई जब हंसी मजाक होता है तो जोर जोर से हंसना होता है, कोई सखी गिर गई, कोई सखी ने कोई ऐसी लाड किया, कोई लीला करी, पेट पकड़ पकड़ के, जैसे दूसरी भूमि में भूलवनी के मंदिर में जब सखियां वाला जी को पकड़ने के उसमें जल्दी में शीशे से टकरा जाती हैं तो हंसी होती है। ठीक है, हाय हास भी जो शब्द आया ना, हंसी भी कई तरह की होती है। एक तो अटकेली में हंसी हंसते हैं, एक हंसना होता है प्रेम में, आनंद में, और सबसे गहरी हंसी होती है बिल्कुल हल्की सी मुस्कुराहट होती है जब पीयू नेत्रों नेत्र मिलाकर आप धनी के हृदय की भावनाओं को पूर्णतः जान पा रहे हैं और आप धनी आपकी उस परम आनंद में उस उन भावनाओं को जब आप जानते हैं तो बल्कि बड़ी हल्की सी स्माइल आती है, लेकिन अंदर अंदर ज्वार भाटे हो रहे होते हैं, अंदर बड़ी बड़ी लहरें उठ रही होती है, लेकिन उस परम आनंद में एक्सप्रेशन के नाम पर हल्की सी स्माइल आती है। तो कई हास, हास की भी कई वैरायटी बोल दी राज जी ने। उस रहस्य को, उस रंग को, उस विनोद को जानो। चलो चलो रे साथ आपन जाइएगा, नजर फेर लीजिए। खेल कितना ही शोर मचाए, कितनी बर्बादी मचाए, कितना कर ले, इंद्रावती जी से ज्यादा तो नहीं मचा लेगा ना। पत्नी का त्याग करना पड़ रहा है, गमन का इल्जाम लगा दिया गया है, घर में कुड़की हो गई है, इससे ज्यादा तो मुझे नहीं लगता कुछ हो सकता है। बड़े महाराज के अपने दोनों पुत्र का उनके सामने धाम गमन हो गया, सरकार श्री के अपने पुत्र का उनके सामने, इससे ज्यादा तो शोर नहीं मचा सकता। फिर भी इन सभी ब्रह्ममुनियों ने ध्यान अपना धनी की ओर रखा, सूरता अपनी धनी की ओर रखी। पार हो गया खेल, नाटक ही तो है।
सरकार श्री ने अपने पुत्र के धाम गमन पर कहा, किसी ने कहा सरकार ये क्या हो गया? कहते यही तो देखने आए थे भाई, ब्रिज से रास से जब धाम गए उम्मीदा ना हुई है, पुराण ये देखने आए थे, देख लिया, ब्रिज में नहीं देखा था। इतना नाटक कर को नाटक कर जान के साइड कर दिया। सुंदर साथ जी, हम लोग बड़े भाग्यशाली कि हमें ऐसे सदगुरु मिले जो पहले चले और फिर हमें चलने को कहा है। तो अब चलते हैं, अपनी सुरता को धनी की ओर मोड़ते हैं, धाम की ओर मोड़ते हैं और अपने हृदय को खेल में होने दीजिए जो शोर हो रहा है। जब कह दिया नाटक है, स्वप्न है, तो अपने मूल वतन, अपने धन धनी के बीच में हम क्यों ना रहे। हम अगर जितना भी समय बिताना है और ऑप्शन है तो क्यों ना हम सखियों के साथ, राज जी के साथ, श्यामा जी के साथ समय बिताएं, क्यों संसार में बिताएं? ये चॉइस हमारी है। मैंने ऊपर की चौपाई में बताया, हम ही अपना नर्क लिख रहे हैं और हम ही अपना अर्श लिखेंगे। इस वाणी के मार्गदर्शन के द्वारा ये जो हमें रास्ता दिखा रही है उस पर चलकर, रास्ता बड़ा सरल है, यहां से नजर वहां, यहां से दिल वहां, वहीं बैठे। अपने पे मॉनिटर बैठाइए कि ये बात मैं क्यों कर रही हूं, ये तो माया की है, ये बात मैं क्यों सोच रही हूं तो झूठ की है, ये बात मैं क्यों सुन रही हूं, ये तो माया की है। अवॉइड कीजिए। बुरा बनना सीखिए सुंदर साथ जी, हम ना बुरा नहीं बनना चाहते। कोई लगा हुआ है बातें कर रहा है माया की, निंदा की उसकी, और हम उसको टोकते भी नहीं, उठ के भी नहीं जाते। सरकार साहब कहते थे या तो टोक दो या उठ के चले जाओ, क्योंकि जो खाओगे उससे तबीयत खराब होगी या बनेगी ना, ऐसी जो सुनोगे उससे भी यही होगा, जो बोलोगे उससे भी आपकी आत्मा का संस्कार बनता है और मिटता है। अपने पे मॉनिटर लगाइए रोज पूरे दिन में, मैं ये चिंता क्यों कर रही हूँ, झूठ की बात क्यों सोच रही हूँ, मैं तो Paramdham में बैठी हूँ। अपने अपने ऊपर अंकुश लगाएं तो कुछ बन पाएगा, नहीं तो नहीं। कोई आपके दिल में कितना बैठकर रोक सकता है आपको? आप ही रोक सकते हैं। और जो अगर आप अपने चौबीस घंटे को क्लींजिंग कर पाए ना, क्लीन कर पाए, विचारों में अपने धनी को रखा, शरीर काम कर रहा है, दिल रनी में, जो आप ऐसा कर पाए तो धनी सामने मुस्कुराते बैठे हैं, कहीं दूर नहीं है। तू आपे पर्दा करत है, धनी नहीं तुझसे दूर। तू आपे न्यारी होते है, धनी नहीं तुझसे दूर। हम वहां से नजर हटा रहे, हम उनको महत्व नहीं दे रहे। तो मैं सभी सुंदर साथ के चरणों में प्रार्थना करूंगा, इस प्रकरण को एक बार खुद अध्ययन करें और कुछ गंभीरता के साथ विचार करें कि अब हमें कहाँ रहना है। बैठे तो धाम में ही है, सुरता हमारी कहाँ रहे, खेल में कि धनी में। अब हमें विचार करना है कि दिल किसको देना है, इस संसार को जो बार बार इसे दुखी कर रहा है कि धनी को, जो इसे फूलों से भी प्यार नाजुक तरीके से रखते हैं, प्यार से रखते हैं।
जहां दिल देंगे, जहां नजर देंगे, वही हमारी परिस्थिति हो जाएगी। हम अपनी परिस्थिति के जिम्मेदार हैं, कोई और नहीं। हमारा कोई शत्रु नहीं, शत्रु बाहर नहीं भीतर है। भीतर के शत्रु को जिसने पहचान लिया वो जीत जाता है संसार, और जो शत्रु सदैव बाहर ढूंढता रहता है वो हारा ही रहेगा। ठीक है, इतना ही स्वीकार कीजिए। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, बोलो श्री सदगुरु महाराज की जय। सुंदर साथ जी, जो भी प्रश्न हमारे वाणी bitak चर्चनी चितवनी से संबंधित होते हैं तो आप हमें जो हेल्पलाइन नंबर है उस पे अपना प्रश्न आप डाल सकते हैं। कोई और भी आपको वाणी bitak चर्चनी संबंधित कोई प्रश्न हो तो आप उसमें डाल सकते हैं। और इसके अलावा किसी भी तरह से कोई भी समस्या हो तो ये हेल्पलाइन नंबर उसी के लिए बनाया गया है। और जो सुंदर साथ सेवा में रुचि रखते हैं और चाहते हैं कि हम सेवा के माध्यम से धनी की प्राप्ति करें, तो वो भी अपना नाम एनरोल करा सकते हैं, तो उनको सेवा भी सौंप दी जाएगी। तो अब ये पहले हेल्पलाइन नंबर एक बार बता दिया जाएगा। ये हेल्पलाइन नंबर और सुंदर साथ से भी शेयर कर सकते हैं, और ये ताकि जिसको भी कहीं भी कोई अड़चन आ रही हो तो हल हो सके। प्रणाम जी, प्रणाम।